पूजा भट नेर्मित फिल्म कैबरे रिलीज तो होगी मगर पारमपार एक सिर्मा घरों में नहीं बलकि इस फिल्म का डिजिटल रिलीज होगा ये फिल्म तो सिनमा घरों के लिए ही बनी थी लेकिन पूजा भट समय के साथ चलते दर्शकों तक पहुँचने का आधुनिक तरीका अपनाना चाहती हैं किस पे ध्यान दे हम लोग समय तेनी सी फिल्म भी देखरें किसी का प्रोम भी देखरें फोन भी ले रहें खाना भी बना रहें आधुनिका प्रोम भी देखरें किसी फिल्म भी आपने पर अराम से देख सकें जब ही आपको पॉस करना है पॉस करें और अगर आपको लगता है कि नहीं यार यह आपको कही नहीं वापस काम सी खीच रहा है वापस तो सी सम्धिंग जब लोग ने कंविक्शन छोड़ दी उन्होंने उस ताइम पे हात बढ़ाया और कंविक्शन के साथ में मुझे कहा कि चलो यह फिल्म रिलीस करते हैं और इसलिए मैं यह हूँ आज तो महत्पूर्न रोले और मेरा पूरा कोशिश है था कि मैं इसको पूरी अच्छी दिल से निभाए और पुझा दीने एक अच्छा एक प्लाटफोर्म दिया है मुझे तो ओफुली अब इस विल्मी तो गेट फर्दर रोल्स और डिशल प्ल पूराल जातार को कि ईया है अब एक चोटे परदे के लिए नहीं था बड़े परदे के लिए बड़े परदे के लिए प्लुपर बॉलीवड बिग बोल्यवड रिलीस था तो हरद डीटेल्स बहुत ठीक तरह से जिसे पूरादीव हमेशा एक एक चीज़ सोच समझ के तो उनमें एक किरिदार प्ले कर रहा हूं चेटा करके तो तो I am very thankful to the whole team especially Poojaadhi and Mahister and I was very lucky to see him work and you know have an interaction with him and also that helped me in the next movies which I did like I did couple of other movies also तो अभी future में भी अभी work करने के बाद मैं excited तक कब रिलीस होंगे and I am really excited now क्योंकि digital platform में कोई भी देख सकता है और हर किसी का नहीं बिल्कुल जैसे सही का पहली बात तो यह कि बिल्कुल वाके excited हैं दूसरी बात यह कि यह सिनेमा बड़े सिनेमा के लिए पड़े परदे के लिए बनाई गी यह फिल्म और जैसे की समय के साथ चलना एवाल होना बहुत जरूरी है फिल्म बनाने वालों ने डिसाइड किया कि यह picture इस पिक्चर इनेमा घर में नहीं दिखाई जाएगी यह picture डिजिटली दिखाई जाएगी डिजिटली प्रेमियर किया जाएगा वोल्ड प्रेमियर नाइन्थ ज कि इतनी शांदार फिल्म कि बनाने वाले जो हैं वो पिच्छरे बड़ी इंटरस्टिंग बनाते हैं हमेशा से यह जो पुझा भट जो हैं जो फिल्म में बनाती जो कहानी चुनती हैं ऐसी एक्ट्राइडनरी परफॉर्मेंस इस रिचार चड़्डा ने इतनी अच्छी प एक जमाना था जब सिनमा घरों के बाहर टिकेट के लिए लंबी कतारें दिखती लेकिन समय के चलते फिल्म के रिलीज में भी बड़ा बदलाव आया है